मैं सारे अपने शेरवासियों को परदेशवासियों को देशवासियों को ईद की मुबारक बाद देना चाहता हूँ और यही कामना करता हूँ परमात्मा से के हर वर्ग के अंदर एक प्यार एक भाईचारा बनाए रखेंगे ताकि इस देश की इस मुल्क की तरक्की में हर विरादरी का योगदान हो और सब का जब पूरा समाज कठा होगा तब ही हमारे देश का हमारे परदेश का हमारे शेहर का उत्थान हो सकता है और इसी भाईचारे की इसी प्यार की कामना करते हुए एक बार से फिर सभी को मेरी तरफ से ईद की बहुत बहुत मुबारक बार